तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं साइज रिड़क्शन के अगले एक्टिमेंट को इससे पहले हम लोग पढ़ चुके थे बॉल मील, हैमर मील और फ्ल्यूड एनरजी मील को नेक्स हमारे दो एक्टिमेंट साइज रिड़क्शन में बचे हैं धाट इस इट्स रॉनर मील और इन्ड रॉनर मील मैंने यहां पर दोनों एक साथ बनाया है क्यों दोनों एक साथ हम इसको कंपेरिजन करके पढ़ेंगे तो हमें जल्दी आ दोगा सबसे बहले हम इसके कंस् साथ लगे हुए हैं एक हमारा बेड है यहां पर और इसके अंदर हमारा है मटेरियल यह जो दोनों रोलर है यह या तो स्टोन के बने हैं या हमारे ग्रेनाइट के बने होते हैं यह काफी मजबूत होते हैं और काफी भारी होते हैं यह जो दोनों साथ हैं यह क्या करता है ए अपने आक्सिस पे घुमाता है और एक साफ्ट क्या करता है इन दोनों रोलर को पूरे बेड पे घुमाता है ठीक है तो यह अपने आक्सिस पे भी घुमते हैं और यह क्या करते हैं अपने चारो तरफ बेड पे भी घुमते हैं और यह इसी चीज में हेल्प करते हैं यहाँ प करते हैं यह इनको साइज इनका रिड्यूस करना शुरू कर देते हैं तो यह हमारा हो गया कंस्ट्रक्शन यहां पर हम इंड रनर मील की बात करते हैं इंड रनर मील को कहा जाता है यह लेटेस्ट आज का यह का modern motal pestle है है घैसे हमारे पुराने जमानों में totally पेस्टल काँ मोरा थै इसका भी यह modern form है व Metro पेस्टल का और यह हमारा electricity से चलता है यह भी हमारे यहाँ पर क्या है यह यहां पर यह पर लगा हुआ ह। यह जो structure है इसे हम कहते हैं motor कहते हैं यहाँ पे एक scapper लगा हुआ है यहाँ पे हम अपने material को put करते हैं रखते हैं यहाँ पे यह जो part है यह हमारा motor से connect होगा तभी यह चलना शुरू कर देगा ठीक है तो क्या है यह pestle है और यह क्या है motor है यह electricity से चलेगा जैसे हम material को put करेंगे on करेंगे तो यह motor क्या करेगा घूमना शुरू कर देगा और घूम घूम के material को यहाँ पे break करेगा ओके now अब हम बात करते हैं इसके principle पे इन दोनों के ही principle पे बात कर रहा है क्या हो रहा है जब यह दोनों roller इनमे material put किया जाता है और इस motor में भी material put किया जाता है तो यह दोनों ही roll करना अपने axis पे शुरू कर देते हैं यह जो है यह अपने axis पे roll करेगा और यह क्या है यह अपने axis पे भी roll करेगा और इस bed के चारों तरब भी roll करेगा तो यह roll करेगा तो यह material इसके अंदर जो भी है वो क्या करेगा उसको बहुत ज़्यादा crush करेगा उसे पीसेगा उसे grind करेगा तो इस तरह से यह size को reduce करेगा और हमने पढ़ा था कि जब भी किसी material को उसको प्रेस करके reduce करते हैं उसको प्रेस करके उसके size को reduce करते हैं तो उस प्रिंसपल को क्या कहते हैं? compression, क्या कहते हैं, compression, तो ये दोनों ही mean, compression के mechanism पे काम करते हैं, compression के mechanism पे काम करते हैं, तो इन दोनों का principle क्या हो गया, common हो गया, compression, clear, समझ में आ गया, next हमारा है, कि ये काम कैसे कर रहा है, working style क्या है, कैसे काम कर रहा है, जो इसका construction है, वैसे ही इसकी working style, कैसे, हमें जो भी material यहाँ पे रखना है जिस भी material का size reduce करना है यहाँ पे हम रख देंगे वो और on कर देंगे यह दोनों ही घूमना शुरू कर देंगे और crush करना शुरू कर देंगे किसी-किसी book में यह भी लिखा है कि its runner meal compression और attrition दोनों principle पे काम करता है तो अगर आप compression लिखते हैं तो भी सही है और अगर आप चाहें तो compression और attrition दोनों ही लिख सकते हैं क्यों क्यों कि जब यह roll करेंगे तो क्या होगा यह जब crush करेंगे तो कुछ materials आपस में भी रगड के तूट जाएंगी है ना तो आप यहाँ attrition भी लिख सकते हैं तो क्या होगा यह दोनों roll करना शुरू करेंगे तो क्या होगा material को crush करना दबाना उसे शुरू कर देंगे और इसी तरह से यह material के size को reduce करेंगे next हम बात करते हैं यहाँ पर end runner meal की बात करते हैं तो क्या होगा जैसे ही हमने material को put करेंगे switch on the motor motor से यह connector है हम इसको switch on करेंगे यह pastel क्या करेगा भूमना शुरू कर देगा वर्क करना अपना शुरू कर देगा और यह क्या करेगा material को crush करना शुरू कर देगा और यह क्या करेगा material के size को reduce कर देगा तो ये रहा इसका working style ये ऐसे काम करता है सबसे important चीज़ है दोनों में difference क्या है भाई uses क्या है तो अगर हम its runner meal की uses की बात करते हैं तो ये जो runner meal है ये use होता है tough material को tough material को break करने के लिए और plant based material को break करने के लिए ये plant based material को break करने के लिए use होता है तो हमारा its runner meal होता है ये tough material tough material कौन से जो बहुत ही सक्त होते हैं जैसे एक आप ले लिजे tiles ठीक है कोई भी stone लिजे लिजे कोई पत्थर ले लिजे और एक आप ले लिजे इटा तो क्या होगा जो हमारा पत्थर आएगा वो किसमें आएगा tough में आएगा है ना क्योंकि वो उसमें बहुत ज्यादा ताकत लगेगी तब ब्रेक होगा वही अगर आप इटे की बात करते हैं तो इसमें हमने क्या थोड़ा प्रेशर लगाया तो वो टूट जाएगा ठीक है तो tough material कैसे होते हैं जो बहुत ज्यादा प्रेशर की जरूरत होती है उन्हें break करने के लिए तो हमारा जो it's runner meal है ये tough material के तोड़ने के लिए use होता है और ही use होता है plants based material को भी उनके भी size को reduce करने के लिए ये use होता है हमारा जो end runner meal होता है ये use होता है ये जो है इसमें जो भी material हम put करेंगे वो थोड़े टूटे हुए material हो अगर हम hard material या tough material रख देंगे इसमें तो उसका size reduce नहीं हो पाएगा, तो इसमें जो भी material हम रखेंगे वो थोड़े broken हो, थोड़े टूटे हुए condition में हो, तो क्या होगे, थोड़े broken condition के material इसमें break होगे, इसमें क्या होगा, material को grind कर देगा, ये क्या कर देगा, material को grind कर देगा, उसको बिलकुल महीन बना देगा, और ये जो हमारा, जो ind runner meal है, ये grind करता है, use करता है, ointment की mixing के लिए, ointment की mixing के लिए use होता है, paste की mixing के लिए use होता है, मतला ointment और paste की भी preparation के लिए हम, ये जो ind runner meal है, इसका use कर गे, प्लस ये plant based, plant based material के लिए भी use किया जाता है, तो अगर दोनों में difference देखते हैं, तो हम यह देखते हैं कि जो हमारा इस वर इस अ दीस यही देखते हैं कि जो हमारा BROCKER When id runneमियल है उनको गैंड न कर पायगा ठीक है इसको हम यूज कर सकते हैं और पेच्ट के भी प्रिपरेशन में भी इसừng नलेंग कर सकते हैं ये भी हमारा wet and grind दोनों में ही use कर सकते हैं, ठीक है, ये हमारा plant based material में भी use होता है, ठीक है, तो दोनों में सिर्फ difference यहाँ पे है, ये tough material तोड़ता है और ये थोड़ा broken material को grind करता है, ठीक है, अगर हम इसका advantage देखते हैं, तो इन दोनों का advantage क्या है, कि easy to operate है, इसको अगर end runner meal क हमें attention की जरूरत नहीं, एक बार हमने इसको fit कर दिया, on कर दिया, timer set कर दिया, तो हम इसे उस time पर रहने की जरूरत नहीं है, ये अपना काम कर देगा, और हम तब जाके अपने, मतलब हम थोड़ी दिर बात जाके इसको देख सकते, तो बहुत जादा attention की जरूरत नहीं है, दोनों ही simple हैं, दोनों ही easy हैं, ये इन दोनों का ही advantage है, ठीक है, ये भी easy है, ये भी easy to operate, easy to install, है ना, ये advantage होगा, अगर disadvantage की बात करते हैं, तो दोनों ही, ये भी sticky material disadvantage है, अगर हम disadvantage की बात करते हैं, तो दोनों ही sticky, sticky material के लिए नहीं use होँगे, ठीक है, ना ये sticky material इसमें हम break कर सकते हैं, grind कर सकते हैं, ना ही हमारा end runner mill sticky material को grind कर पाएगा, ठीक है, तो दोनों का disadvantage क्या हो गया, ना इसमें sticky material grind होगा, ना ही इसमें हमारा sticky material grind होगा, ये भी noise pollution करेगा, ये भी बहुत ज़्यादा आवास करेगा, और ये भी noise pollution करेगा, तो दोनों के advantage भी same है, आपने एक advantage याद किया, दोनों के याद हो गया, आपने एक के disadvantage याद किया, तो दोनों के याद हो गया, दोनों के principle एक है, working style almost एक है, थोड़ा थोड़ा अलग है अगर इसका uses बस अलग है इसलिए मैंने इसको comparison करके पढ़ाया है ताकि आपको याद करने में आसानी हो I hope आप सबको समझ में आ गया होगा next मिलते हैं हम size separation के साथ thank you so much